एवीपियस न्यूस सचका साथी पति रागव राजा राम के बजन के समय कांग्रेश के परदेश अध्याच राज बबर ने मंजीरा बजाते हुए गान किया गांधी जैन्ती के आउसर पर कांग्रेश कारेकरताओं में काफी उस्साह नजर आई लगनों से देवरा सिंग की स्पेशल रिपोर्ट माइक लगो माइक लगो माइक लगो जो हम सब लोगों को हमारे लेता राहूल गांधी ने पेरित किया आज सारे वादमा गांधी जी की मुह कटा है यार एक सो पचासवी जैंती की शुरुवात की है आज हम सब लोगों ने उत्तरपुदेश के साथ यह उन्तनाम इस्थानों पर गए हैं हर जिले में गए हैं हर शहर में गए हैं हर काओं में गए हैं और हम नहीं जगहां पर मात्मा गांधी का स्मर्ण किया है और खास करूं किया यह लखनव शहर के साथ मैं गांधी जी का बहुत बार रिष्टा रहा है उन्नीस सो सोला के अंदर जब प्रेंच से उतरे थे तो उनका स्वाज़त पंडित जवारलाल नहरू सक्ताइस साल के नौजवान ने पंडित नोतीलाल नहरू जी के साथ में किया था और उसके बाद वो 31 कांग्रेस के अधिवेशन में शरीक होने के लिए गए यह वो प्रदेश है यह वो लखनव है कि जिसकी साथमी पर जो है महात्मा गांधी जी ने हमेशा कुछ ना कुछ नया दिया महलाओं को आवाहन किया इसी उत्तर प्रदेश लखनव के अंदर इसी उत्तर पार्क में जिसको आज जंडे वाला पार्क कहते हैं वहाँ पर महात्मा गांधी ने वहाँ पर यह आवाहन किया और विदेशी कपलों को आग में डाला गया यही वो जगह है जहां पर 1928 के अंदर वहाँ पर हमारे देश के करांतिकारियों ने इस अमीना अमीन उत्तर पार महात्मा गांधी को रिसीव किया था चार बाग के स्टेशन पर उसी तरह से महात्मा गांधी को रिसीव किया 1936 के अंदर पंडिक जवाहरलाल ने इस के अध्यक्ष के रूप में अध्यवेशन के लिए यह हमारे लिए बहुत ही सवाबार की इगाविश्य है कि आज हम इस मात्मा गांधी की याद को ताजा करते हैं और उनके सत्य और हिक्सा की मार पर चाहिए अध्यक्ष का बहुत बहुत आभार कि जिन्होंने हम सब को आपने प्रूथ साहित किया है भरमाजी मितलता है